Hello friends, welcome to Best English Classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं American modernist poet Wallace Stevens की लिखी सबसे ज़्यादा popular poem the emperor of ice cream, ice cream का राजा। ये पोयम स्टीवन के सबसे फेमस डेब्यू कलेक्शन हारमोनियम से ली गई और 1923 में पब्लिश हुई। इस पोयम में दो बराबर लेंथ के स्टैंजा हैं। पहले स्टैंजा में एक बूढ़ी औरत मर गई है और स्पीकर इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं दूसरों को फ्यूनरल के लिए। दूसरे स्टैंजा में स्पीकर एक शांत रूम में है जहां पे महिला की डेड बॉडी पड़ी है। रीडर्स इस पोएम से ये आइडिया लगाते हैं कि यहाँ पे बात हो रही है कि जिंदगी की जीत होती है मृत्यु की खामोशी पर। सो, ये एक एक्सपीरियंस वाली पोएम है। आइए इसको लाइन बाय लाइन समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले देखेंगे पहला stanza. Call the roller of big cigars, the muscular one, and bid him whip in kitchen cups concupiscent curds. कि उस मोटे तगड़े मस्कुलर आदमी को लेके आओ जो सिगार बनाता है और उसको कहो कि वो आइसक्रीम बनाए जो लस्टी कर्ड है ना मिल्क की, उससे। Let the wenches daddle in such dress as they are used to wear and let the boys bring flowers in last month's newspaper. औरतों से कहो कि वो कुछ भी पहन सकती हैं जो वो नॉर्मली पहनती हैं, और लड़कों से कहो कि फूल लेकर आएं पुराने न्यूज़पेपर के अंदर रैप करके। Let be be finale of seem, कि सच्चाई की जीत होने दो इल्यूजन के ऊपर, जो दिखता है, जो सीम है, उसके ऊपर सच्चाई की जीत होने दो, रियलिटी की। The only emperor is the emperor of ice cream, कि एक ही सच्चा राजा है वो है आइसक्रीम का राजा। आगे देखते हैं नाइन्थ लाइन क्या कह रही है। Take from the dresser of deal lacking the three glass knobs that sheet on which she embroidered fantails once. कि जो पाइन ड्रेसर है उस ड्रेसर के अंदर जो ड्रेसर है उसके अंदर आगे तीन ग्लास के नॉब थे। नॉब ऐसी छोटी सी घुंडी होती है जिसको पकड़ के ड्रॉवर को खोला जाता है, वो मिसिंग है। वहाँ पर आपको एक बेडशीट मिलेगी जो इस मरी हुई महिला की है, जिसको उसने खुद ही स्टिच किया था और उस पर डिज़ाइन बनाए थे, एम्ब्रॉयडरी की थी। And spread it so as to cover her face, और उससे उसका चेहरा ढक दो, उसकी पूरी बॉडी पे उसको ढक दो और उसका चेहरा भी ढक जाए। If her horny feet protrude, they come to show how cold she is and dumb. अगर उसके पैर stick out at the bottom, ये हमें ये बात की याद दिलाते हैं, अगर उसके पैर stick out at the bottom तो ये हमें ये ये बताते हैं कि वो अब ठंडी हो गई है, अब डेड बॉडी। लैंप को फिक्स करो उसकी बीम को, जो लैंप की लाइट है वो पूरी चमक उस पर आने दो डेड बॉडी पर। The only emperor is the emperor of ice cream, there is only one real emperor, और वो है आइसक्रीम का राजा। तो ये एक एम्बिगुअस पोएम है, मतलब इसमें एक डीप मीनिंग छुपा हुआ है। वो कह कुछ रहे हैं बट एक्चुअल में मीनिंग कुछ और है। तो यहाँ पे एक तो जैसे किसी की डेथ हो जाती है तो जो सेरेमनी होती है उसके रिचुअल्स के बारे में बात हो रही है कि डेड बॉडी को कैसे हैंडल करना है। फिर यहाँ पर एक वर्ड आया था वेंचेस। वेंचेस का मतलब होता है फीमेल सर्वेंट्स, या लड़कियाँ कोई भी हो सकती हैं। तो यहाँ पे जो emperor of ice cream जो इसका टाइटल है वो एक तरह का ऑक्सीमोरॉन है, क्योंकि एम्परर को तो माइटी होना चाहिए, पावरफुल होना चाहिए, पर emperor of ice cream तो ऐसा लग रहा है जैसे कोई जोक है। तो emperor of ice cream यहाँ पे एक इल्यूजन के बारे में बात हो रही है। यदि मैं थीम की बात करूँ तो लाइफ, डेथ एंड सेंशुअलिटी, यही इसकी थीम है। अगर इसमें सिंबल्स की बात की जाए तो आइसक्रीम भी यहाँ पर सिंबल है। आइसक्रीम किस चीज़ का सिंबल है? कि जो ज़िंदगी के सेंशुअल प्लेजर हैं, जो भौतिक सुख हैं, उसका सिंबल है। और मस्कुलर मैन की बात आई है, वो भी एक सिंबल है कि कितनी स्ट्रेंथ चाहिए होती है आइसक्रीम बनाने के लिए या फिर ज़िंदगी के आनंद लेने के लिए। बहुत सारे अच्छे अच्छे पॉइंटिक डिवाइस आए हैं, जैसे एलिट्रेशन का तो भर भर के यूज़ है इसमें। यदि फॉर्म की बात करूँ तो इसमें दो बराबर लेंथ के स्टैंजा हैं। हर स्टैंजा में टोटल एट लाइंस हैं, यानी कि एक ऑक्टेव या ऑक्टेट जिसे आप कहते हो। और जो लाइन सेवन और एट हैं और फिर जो फाइनल टू लाइंस हैं वो एक तरह का रिफ्रेन है, वहाँ पर एक ठहराव आता है।
मीटर की बात करूं तो इसमें बड़ा ही लूज आयम्बिक टेट्रामीटर हमें देखने को मिलता है। राइम स्कीम की बात करें तो कोई राइम स्कीम इसमें है ही नहीं। जो पहला स्कीन है, पहला सीन है वो बड़ा एक केओटिक टाइप का सीन है, जबकि दूसरा जो सीन है उसमें एक रूम दिखाया गया है। सो I hope ये पोएम आपको समझ में आ गई होगी। चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब करो, वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। Thank you so much, all the best for your exams.